आज की कहानी का नाम है, नफरत ए इश्क, यह इस कहानी का फर्स्ट भाग है, यह एक हिंदी कहानी है, चलिए शुरू करते हैं, जल्दी करो बेटा, तुम्हें यहां से निकलना होगा, अगर वो लोगा गए, तो तुम्हें जान से मार देंगे, लेकिन मौसी में कहा मौसी बाते करने का टाइम नहीं है, सोनो और सोनी दोनों को मैंने अपनी बुआ के पास भेज दिया है, तुम्हारे बैग में मैंने कुछ पैसे और डाक्यूमेंट्स रख दिये हैं, तुम्हारी फ्रेंड आज सेमिनार के लिए चंडीगर जाने वाली है, तो उन्ही लोग सरला आंटी के मोबाइल पर दोपहर के 12 बजे या शाम के 5 बजे कांटेक्ट करना, जब तक मैं ना कहूं तुम यहां लोट कर मताना और हो सके तो तुम उधर से ही मुंबई चली जाना और एक अच्छी सी जॉब धून लेना लेकिन अपनी पहचान किसी को नहीं बताना, चुपचाप जाकर हॉल में बैट जाती है, इधर रेशमा अपने माथे को दुपटे से अच्छी से ओर लेती है जैसे उसकी मौसी ने कहा था, और चुपती चुपती रेलवे स्टेशन अपने फ्रेंड लोग के ग्रूप में शामिल हो जाती है, अभी वह अपनी फ्रेंड की कोई कमी नहीं थी, जो चीज बोली जाती थी वह चीज हाजर हो जाती थी, सत्पार राना गाव का प्रधान है, गाव में कोई भी गलत काम हो या दुख दर्द, उसका फैसला सत्पार राना जी करते थे, यहां की पुलिस और कानून व्यवस्था को अपनी मुठ्थी में करके रखी हुई थी, कोई उनके खिलाफ जाने के बारे में सोचता भी नहीं था, इनकी पस्नेलिटी कड़क स्वभाव की थी, अपने खांदान के नाम पर कोई आंचाने पर यह एक खुंखार आदमी भी बन जाते थे, उन्हें सही गलत का कोई होश नहीं रहता था, गलती कोई भी करे लेकिन छोड़ते नहीं थे, चाहे वह उनका खुद का बेटा ही क्यों ना हो, इस कहानी का यह अध्याय यही समाप्त होता है, अगर आप इस कहानी को आगे भी पढ़ना चाहते हैं, तो इस कहानी का अगला भाग जरूर पढ़ें